को हम बनाते हैं तो देखिए यह हमने लिया एक काटोरी बेशन एक काटोरी से कम लिया हमने यह गी तो यह मतलब दोनों काटोरी में सेम बराबर मतलब आता है जो भी मतलब डालते हैं तो दोनों काटोरी बराबर है तो यह हमने एक काटोरी से कम आधी काटोरी से थोड़ा ज् अब देख सकते हैं बनाते हैं अब इस रेसिपी को तो देखिए यहां हम ने गैस को ओन कर दिया है इसमें डालना अब हमें यह गी अधिया और घी हमारा देखिए मेल्ट भी हो चुका है अब इसमें डालना में यह सूजी तो थोड़ी देर हम एक-दू मिल्ट के लिए सूजी को पहले पका लेते हैं अब इसमें डालना है हमें देशन तो हमने देखिए थोड़ी देर पहले सूजी को पका लेता है क्योंग इसमें डाल देखिए प्रश्च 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 को बस लोग इसके फिर्म पर बीश्म को अच्छी से पकाते रहना तब तक यह घीना चूड़ तब तक इसको अची से पकाने दाना जैसे जैसे शुम पकाते जाएंगे तो देखिए यह बेशन घी छोड़ने लंचाएगा तो देखिए अब आपको क्या करना है इस पें थोड़ा सा गया पानी लिल्याई पानी डाले इंटाल कर तो पानी कची से अंब करें देखिए यहां पानी की जगद दूद भी डाल सकते हैं इसमें पानी ही यह क्या है आप इसमें दूद भी डाल सकते हैं एक चमस गी ओडालना में एक चमस के लगवाग अमने इसमें थोड़ा सबी ओडाल दिया तो देखिए इसको हमें थोड़ी देर ओर बूनना ताकि अच्छे से अमारा बीशन बून जाए तो देखिए बीशन को बिल्कुल देखिए हमने अच्छे से बून लिया आपको देख रहा हो देखिए इसका कलर भी चैन्ज हो चुका है इसमें डालना है इस पिल्मी रेट कटोरिया में इसमें चेनी याड़ करेंगे आपको अच्छे से फीगंने देंगे पानी में तो देखिए चेनी को अच्छे से पदलने देंगे अलका सा बस एक टार बनना चाहिए नहीं आपको इसको चाचनी बनाने में तो देखिए जब प्सकाइब एक तक हमारी चाचनी बन करके त्यार होती है आमने दूसरी घ्रस पे बेसन को और थोड़ा सा शून लें कि बेसन दिखना दूशा नहीं रहने ज़ए वारना आपकी आपकी जो भी निठाई बनाएगे लात बीसन कंच्छा नहीं रहना चाहिए न मिठाई अच इसके अच्छे से बुन रहें तो देखें ये पूरा गी छोट वेगा इस तरीकिसे इस तरीकिसे सबसे अच्छे इसकी पहलाई भी छोड़ने लग जाता है जाए लिए तो इसका अच्छे से अब लग चुका तो चाचे नहीं रखेती उसके बाद से हम इसको दूसरी गेस प तो इस बार आपको जहान रखना बर्फी बनाते हैं तो देखिए यह इसन बिल्कुल अच्छे से अब हमारा अच्छी से भून चुका अब आप गया इसको बंद कर देंगे और हमारी चाचनी को चैक कर लेते हैं तो देखिए जब तक चाचनी बनते हैं तब तक हम एक देखिए तो टेल लगा करके इसको अच्छी से ग्रीस कर लिया है तो देखिए अब एक बार चाचनी को चैक कर लेंगे तो यह देखिए इस तरीके का हलोल का सदेख एक तार बनने लग जां कर देना तो देखिए चाचनी को अब तुरंति बेशन में डाल देंगे इस तरीके से डालते हैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लिए देखें डालते हैं इसको अच्छे से मिक्स कर लिए आपको जो बच्ची वी चाचने इसको भी हम इसमें डाल देए और इसको इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है तो यहां देखिए हमने कोई भी इसमें कलर वगारा बिल्कुल भी नहीं डाला है फ्रेंस अगर आप इसको कलर डाल करके बनाना चाहते हैं तो इसमें कोई भी कलर इस टैम डाल सकते हैं लेकिन हम इसको बिना कलर के बना रहे हैं घर के लिए बना रहे हैं तो इसमें कोई भी कलर नहीं डालेंगी बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है देखें काजु बादम का पाउडर भी डाल सकते हैं, तो देकिए हमने लिया यह थोड़ा सा बादम का पाउडर, दास ने पंदर हमने बादम लेती हैं इसको अब इसमें मिक्स कर लेते हैं अच्छी से, इससे बर्फी का और भी ज्यादा थोड़ा टैश्ट बढ़ जाएगा तो फ्रेंस यह आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं वरना इन सब चीजों को आप इसकी भी कर सकते हैं कुछ ज़रूरी नहीं है डालना तो आप क्या करना अब लेना हमें जो पलेट त्यार करके रखे ती यह वाली रखे मैं और इसमें डालना आप हमें यह मिस्रन जो हमारी मिठाय का बन करके तयार अधनी तो देखी कडाय कर्दे की चडाय को चेशी चोड़ने लग गया तो देखी इस तरिक शुआ के के अच्छे से आपको पकाका करके देह के तियार करना या तो अच्छे मिठाय e प्लेट के फुल भर गहीं तुझत है कुछ इस ही इसमें क्या है अ च्छे ईच्छी से अस्था प्लेट गर vide को यह सकते हैं तो आप को आपी ऑप कुछी लेती है कि आपकर सेक्त नहीं इसे हैड यह इस तरहा है उसलिक इश्क को तो थोड़ा सा हमने यह देखे यह बुरा दा बचा लिया था पूरा हमने नहीं डाला तो पर्सिस तरीके से डाल देते हैं कि चाम को बना रहे हैं तो आप इसको और नाइट रख सकते हैं लेकिन देखते हैं कितने समय में जमती हैं उसके बाद फिर आप आपको दिखाएंगे तो यह देखे फ्रेंस यहां आपने मिठाई को ज्यादा देर के लिए नहीं रखा क्योंकि बच्चे इतनी देर नहीं रुकते हैं आपको भी पता है तो इसके पर हम यह सिर्वर वग लगा देते हैं देखें मिठाई अभी अच्छी से नहीं जमी है लेकिन हम फिर भी इसको कर लेते हैं क्योंकि ज्यादा देर तक बच्चे नहीं रुकेंगे इसलिए नहीं जमी है तो इसको अच्छी से जमने देते हैं फ्रेंस उसके बाद यह आपको दिखाएं थोड़ी सी समय से निकाल देते हैं तो यह देखें फ्रेंस यह हमारी मठाई तो इधर अपने यह कट लगा लिया तो पहले ही मठाई बन करके तेयार हो चुकी तो यह देखें फ्रेंस यह हमारी सूजी और बेशन की मठाई बन करके तैयार हो चुकी फ्रेंस वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना